हाँ, अब अगला प्रश्न पाठ है पाठ पाँच, कोयला और पेट्रोलियम। तो इसमें है समाप्त होने वाले तथा अक्षय प्राकृतिक संसाधनों को वर्गीकृत कीजिए। हवा, सूर्य का प्रकाश, पानी, वन, वन्यजीव, कोयला। तो इसमें एक तरफ लिखना है समाप्त होने वाले संसाधन, एक तरफ लिखना है अक्षय संसाधन। तो समाप्त होने वाले संसाधनों में है वन, वन्यजीव और कोयला, और अक्षय साधनों में है हवा, सूर्य का प्रकाश और पानी। कार्बनीकरण क्या होता है? तो इसमें लिखना है कार्बनिक यौगिक कार्बन, हाइड्रोजन और अन्य तत्वों से मिलकर बने यौगिकों को कार्बनीकरण कहते हैं। भारत में प्राकृतिक गैस कहाँ पाई जाती है? तो भारत में प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार हैं। हमारे देश में प्राकृतिक गैस त्रिपुरा, राजस्थान, महाराष्ट्र और कृष्णा गोदावरी के डेल्टा में पाई जाती है। अगला प्रश्न है, मॉथ यानी कि कपड़ों को खराब करने वाला कीड़ा और अन्य कीटों को भगाने हेतु प्रयोग में आने वाली नैप्थलीन की गोलियाँ कोयले के किस उत्पाद से प्राप्त की जाती हैं? इस उत्पाद के कोई दो अन्य उपयोग भी लिखिए। तो माथ और अन्य कीटों को भगाने हेतु प्रयोग में लाई जाने वाली नैप्थलीन की गोलियाँ कोलतार से प्राप्त की जाती हैं। इनका उपयोग है, एक तो औषधि में कर सकते हैं, विस्फोटक के रूप में भी कर सकते हैं, प्लास्टिक पेंट आदि के रूप में भी किया जाता है। अब अगला प्रश्न है, सीएनजी का पूरा नाम लिखिए। तो सीएनजी का पूरा नाम होता है कम कंप्रेस्ड नेचुरल गैस या उच्च दाब पर संपीड़ित प्राकृतिक गैस। अगला प्रश्न है, हमारे दैनिक जीवन में प्राकृतिक गैस का क्या महत्व है, लिखिए। तो हमारे दैनिक जीवन में प्राकृतिक गैस का उपयोग मुख्यतः ऊर्जा उत्पादन हेतु किया जाता है। यह कम प्रदूषणकारी है, अतः यह एक स्वच्छ ईंधन है। साथ ही साथ इसे बहुत से रसायनों और उर्वरकों के निर्माण में भी उपयोग में लाते हैं। अगला प्रश्न है, जीवाश्म ईंधन की उपलब्धता लंबे समय तक किस प्रकार रख सकते हैं? तो इसको लिख सकते हैं हम कि जीवाश्म ईंधन समाप्त होने वाले ईंधन हैं, अतः इनका बहुत आवश्यकता होने पर ही इस्तेमाल करना चाहिए, उनका संरक्षण करना चाहिए।
इस हेतु अन्य विकल्पों जैसे सौर ऊर्जा व पवन ऊर्जा का भी इस्तेमाल बढ़ाना चाहिए। इस प्रकार हम उन्हें लंबे समय तक रख सकते हैं। अब अगला है, पेट्रोलियम के विभिन्न संघटकों के नाम लिखिए, उन्हें, उनके उपयोग, उनके उपयोगों को सूचीबद्ध करें। तो इस तरह लिखना है, एक तरफ लिख लेना है पेट्रोलियम के संघटक और एक तरफ लिख लेना है उपयोग। तो पेट्रोलियम के संघटक में है एक तरफ एलपीजी, उसके सामने लिखना है घरों और उद्योगों में ईंधन के रूप में। दूसरा है पेट्रोल, इसमें लिखना है मोटर ईंधन, शुष्क धुलाई के लिए विलायक के रूप में। मिट्टी का तेल, इसमें लिखना है स्टोव, लैंप और जेट वायुयान के लिए ईंधन। डीजल में लिखना है भारी मोटर वाहनों और विद्युत जनित्रों के लिए ईंधन के रूप में। और फिर लिखना है इस स्नेहक तेल, यह स्नेहन के रूप में काम आता है। फिर लिखना है पैराफिन मोम, यह मरहम, मोमबत्ती और वैसलीन आदि बनाने में आता है। और लिखना है विटुमिन, यह पेंट एवं सड़क के निर्माण में काम आता है। अगला प्रश्न है कि पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के भंडारों को दर्शाता हुआ एक चित्र बनाइए। तो इस तरह का ये चित्र बना हुआ है, किताब में भी बना हुआ है, इसको देख सकते हैं और इसको बना सकते हैं। ठीक है, ये समझ में आ रहा होगा, ऐसा देख के बना लेना है। अगला प्रश्न है, पेट्रोलियम निर्माण के प्रक्रम को बताइए, समझाइए। तो पेट्रोलियम शब्द की उत्पत्ति पेट्रा अर्थात चट्टान एवं ओलियम अर्थात तेल से हुई है, क्योंकि ये जमीन के नीचे से चट्टानों के मध्य से निकाला जाता है। पेट्रोलियम का निर्माण समुद्र में रहने वाले जीवों से हुआ। जब ये जीव मृत हुए, इनके शरीर समुद्र के पेंदे में जाकर जम गए और फिर रेत और मिट्टी की तहों द्वारा ढक गए। लाखों वर्षों के में वायु की अनुपस्थिति, उच्च ताप और उच्च दाब से मृत जीवों को पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस गैस में परिवर्तित कर दिया गया। इस प्रकार पेट्रोलियम का निर्माण हुआ। अगला प्रश्न लिखना है कि पेट्रो भारत में पेट्रोलियम अनुसंधान पीसीआरए गाड़ी चलाते समय पेट्रोल डीजल बचाने हेतु लोगों को क्या सलाह देती है? तो भारत में पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान अर्थात पीसीआरए लोगों को सलाह देती है कि गाड़ी चलाते समय किस प्रकार पेट्रोल और डीजल बचाएं। उनके सुझाव इस प्रकार हैं। नंबर एक, जहां तक संभव हो गाड़ी समान एवं मध्यम गति से चलाइए। दूसरा, यातायात लाइटों पर अथवा जहां आपको प्रतीक्षा करनी हो गाड़ी का इंजन बंद कर दीजिए। तीसरा है, टायरों पर हवा का दाब सही रखिए। और चौथा है गाड़ी का नियमित रख रखाव सुनिश्चित करिए। अगला।